Hello dear student, today I am going to explain unit 14 speed, distance and time. Okay, speed, distance and time, ये जो चैप्टर्स नेम है इसी के अकॉर्डिंग आपका सॉल्यूशन होगा। जैसे स्पीड है तो आपको स्पीड कहेगा फाइंड आउट करने को, Distance है तो Distance फाइंड आउट करने को कहेगा, Time है तो Time कहेगा, ठीक है ना। तो इसको हम किस तरीके निकालते हैं, इसके लिए एक आप बेसिक फार्मूला लर्न किए रहिएगा। स्पीड, देखिए ये आपको जो येलो, अ, कलर में दिए गए हैं बॉक्स में, speed is equal to distance upon time, ये एक फार्मूला है, ठीक है ना। इसी फार्मूले से हम सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। अब यहाँ से देखिए ये आपको एक फार्मूला दिया, लेकिन इसी से आपके तीन फार्मूले बन सकते हैं। जैसे ऑलरेडी वन ये हो गया। अगर मुझे यहाँ पे स्पीड फाइंड करना है तो हम ये फार्मूला एग्जैक्ट फाइनल लगा लेंगे, Distance अपॉन Time, यानी Distance और Time दोनों डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। Time से डिवाइड कर देंगे Distance में तो हमें आंसर स्पीड के लिए मिल जाएगा। लेकिन अगर कहीं हमें Distance कह देता है, ठीक है, तो Distance के लिए फार्मूला क्या अट्रीब्यूट होगा, तो distance okay D is equal to speed S into time. ये देखिए, ठीक है ना, याद रखिएगा distance is equal to speed into time. और अगर हमसे ये कहता है कि Time आप बताइए, तो Time के लिए फार्मूला आपका क्या बनेगा, Distance D अपान Speed, ठीक है ना। अगर हमसे Time के लिए फार्मूला कहेगा तो Distance अपान Speed हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके आपके तीन फार्मूले हैं, इसको आप कॉपी पे एक बार अच्छे से राइट कर लीजिएगा, तीनों फार्मूला जो अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। तो इस फार्मूले से आपके क्वेश्चंस होंगे। अब देखिए यहाँ पे स्पीड के लिए दिया गया है, speed, the distance travelled by an object in a unit of time is called the speed of object. Okay, इसमें एक एग्जांपल दिया है, एग्जांपल हम देख लेते हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ और ध्यान, ध्यान दीजिएगा आप कि इसका एक यूनिट होता है। जैसे आप कोई ऑब्जेक्ट्स लेते हैं तो उसे हम एक यूनिट में मेजर करते हैं। जैसे पोटैटो लेते हैं तो बोलते हैं फाइव के जी, तो के जी हमारा क्या होता है, यूनिट होता है, ठीक है ना। तो उसी तरीके यहाँ पे जब स्पीड आप बोलेंगे तो स्पीड के लिए भी कोई ना कोई यूनिट होगा, और वो यूनिट क्या होता है उसको भी आप लर्न कर लीजिएगा। यूनिट होगा किलोमीटर पर आवर। ओके, अब आप इसे कन्वर्ट भी कर सकते हैं मीटर पर सेकेंड। ये देख लीजिएगा, आपको सभी क्वेश्चन में जहाँ जहाँ स्पीड पूछेगा उसके पीछे ये लगाना होगा। तो अगर किलोमीटर आवर दिया तो किलोमीटर आवर में करना है, मीटर पर सेकंड दिया मीटर पर सेकंड, या अदरवाइज कुछ दिया तो उसको भी करना होगा, याद रखिएगा इसको, ठीक है ना।
इसी तरीके आपको अगर Distance कहेगा तो किलोमीटर, मीटर जो भी आएगा यूनिट, वही यूनिट लगाना है, ठीक है। और अगर Time कहेगा तो मिनट या सेकंड या आवर, ये आपका यूनिट हो जाएगा। तो ये एग्जाम्पल्स एक दिया हुआ है, देखिए, a train cover a distance of 1200 kilometre in a day, what is its speed. देखिए यहाँ पे Speed ही फाइंड करने के लिए दिया है, तो आप देख रहे हो ये Distance दिया है 1200 किलोमीटर और आपको कहता है what is its speed in a day, in a day. तो पहले डे को हम आवर में कन्वर्ट करते हैं। आप बताइए वन डे में कितने आवर होते हैं? 24 होते हैं। जानते भी, इससे पहले भी मैंने स्टडी कराया हुआ है, ठीक है ना, और आपको लर्न भी होगा। तो speed is equal to speed of the train, यानी ट्रेन के लिए जो Speed बनेगी वो क्या होगी, फार्मूला आप बताइए, Distance अपान Time, अभी ऊपर ही बताया गया। तो 1200 अपान 24, ठीक है। जब आप इसका डिवीजन कर देंगे तो 50 आंसर आएगा, 50। और अभी मैंने बताया था कि इसके पीछे क्या आपको राइट करना होता है, यूनिट। किलोमीटर यहाँ पे दिया है, आवर दिया, तो इसके लिए क्या बनेगा, किलोमीटर पर आवर। देख रहे हैं ना, kilometre per hour, 50 kilometre per hour, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, और क्वेश्चन में जैसे भी अगर रूल्स वहाँ आते हैं तो मैं आपको बैक साइड आके फिर रूल्स को भी क्लियर करूँगा, ठीक है। तो हम पहले क्वेश्चन पे आते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है। Number one, calculate speed, calculate speed if, देखिए Speed आपको कैलकुलेट करना है। Number A, distance 480 kilometre time 6 hour, ठीक है। तो एक बार आप यहाँ पे फिर फार्मूला थोड़ा सा रिकॉल कर लीजिए। Speed का formula, speed is equal to, speed is equal to, speed के लिए Distance upon, Distance upon Time, ठीक है, यही फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। तो 480 अपान सिक्स, 480 अपान सिक्स, और जैसे आप अपान करके सॉल्यूशन करेंगे आपको आंसर आ जाएगा। आप इसका सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए ये आपकी स्क्रीन पर है। Distance 480 kilometre time 6 hour, speed distance upon time, ये डिवाइड की कीजिए आप 480 में 6 का आपका आंसर आया 80 किलोमीटर पर आवर। इससे आप ज़रूर लिखिएगा, ये जो यूनिट है अगर ये नहीं लिखेंगे तो आपके आंसर रॉन्ग माने जाएंगे, ठीक है ना, मार्क्स आपके ज़्यादा से ज़्यादा कट हो जाएंगे, इसलिए ये पूरा फाइनली आंसर लिखिएगा, ठीक है। इस तरीके आपके जो क्वेश्चंस में बी और सी है वो आप सॉल्यूशन करिएगा, ठीक है ना। ए हमने एक्सप्लेन किया, ए को आप सॉल्व कर लीजिएगा, बी सी आप खुद से करिएगा, फिर उसके बाद फेयर कॉपी में करिएगा, एक बार रफ करके। फिर मैं आता हूँ क्वेश्चन नंबर डी पर। Distance 437 kilometre time 4.75 hour, ठीक है, यहाँ डेसिमल में दिया है लेकिन आपको सॉल्यूशन उसी तरीके से करना है और जो डेसिमल का रूल है वो फॉलो कर देना है, ठीक है ना। तो इसका सॉल्यूशन हम आपको यहाँ पे देख लेते हैं, दिखा देते हैं। क्वेश्चन नंबर डी के लिए जो सॉल्यूशन है ये देखिए आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है ना। बहुत केयरफुली आप इसे समझिएगा। Distance is equal to 437 kilometre, time 4.75 hour, speed is equal to formula आप जानते हैं, Distance अपॉन Time लगा दिया, Distance 437 अपान 4.73। अब यहाँ देखिए, अगर डिनोमिनेटर में डेसिमल है तो उसे रिमूव करने के लिए हम इंटू करते हैं। अगर डेसिमल के बाद दो नंबर हैं तो 100 से इंटू करते हैं, डेसिमल के बाद वन नंबर है तो 10 से करते हैं। ये मैंने क्लास फोर में भी स्टडी कराया, अब प्रीवियस जब डेसिमल मैं स्टडी करा रहा था तो उसमें भी ये आया था, ठीक है ना। तो 100 से इंटू करते हैं तो डेसिमल आपका डिनोमिनेटर से हट जाएगा, और जब ऊपर न्यूमरेटर में करते हैं तो फोर थ्री और डबल जीरो इंक्लूड हो जाएगा। अब इसका डिवीजन करना, देखिए साइड में हमने डिवीजन भी किया है, देख रहे हैं ना। पहले नाइन टाइम्स जाएगा, फिर आपका 95 जीरो नोट हुआ, फिर टू टाइम्स जाएगा, आपका आंसर आया 92, तो 92 किलोमीटर पर आवर, ये आपका क्या हो गया आंसर। ओके, तो इस तरीके क्वेश्चन नंबर वन को अच्छे से बिल्कुल सुनिएगा, कम से कम दो से तीन बार सुनिएगा, फिर इसका वन बाय वन सॉल्यूशन करेंगे तो सारे आंसर आप खुद भी निकाल लेंगे, ठीक है। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ। Question number two, calculate distance if. अब देखिए यहाँ पे आपको Distance कैलकुलेट करना है, ठीक है ना, Distance. अब Distance के लिए भी फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, तो मैं पहले फॉर्मूला ही यहीं बता दूंगा, ठीक है ना। Distance, distance is equal to speed into time, यानी कि Speed का जब Time से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको क्या फाइंड आउट हो जाएगा, Distance. चलते हैं अब क्वेश्चन की तरफ। देखिए speed 80 kilometre per hour, time two whole one upon two hour, ठीक है ना। ये फ्रैक्शन में दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सॉल्यूशन उसी तरीके होगा। चलिए देखते हैं, ये इस समय आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू का A, speed is equal to 80 kilometre per hour, time two whole one upon two hour. और अब इसे जो है इम्प्रॉपर बनाइए, टू टू जब four one five point two hour. Distance के लिए मैंने फार्मूला भी बताया था, Speed into Time. Speed हमारा 80 है, Time है फाइव अपॉइंट टू। और जब जानते हैं कि अब इस तरीके के कहीं भी क्वेश्चन आते हैं तो क्या करते हैं आप, ठीक है, कैंसिल ही करते हैं। फ्रैक्शन में इसे आप स्टडी किए, टू से एट्टी को कैंसिल कीजिए, फोर्टी, फोर्टी इंटू फाइव इंटू कीजिए, फोर फाइव जा टू हंड्रेड आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। फोर फाइव जा ट्वेंटी, एक जीरो, तो टू हंड्रेड किलोमीटर। और इसे आप ज़रूर लगाएंगे, ठीक है ना, किलोमीटर में दिया है तो किलोमीटर आपका आएगा, ठीक है ना। इस तरीके आपका ये आंसर हो गया। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू का बी बहुत ही सिंपल दिया है, दोनों मल्टीप्लाई कर देंगे आंसर आ जाएगा। सी भी बहुत सिंपल दिया है, मीटर पर सेकंड केवल है, आप इंटू करेंगे तो मीटर में आंसर आ जाएगा। डी में देखिए, डी आपका एक में, इसे थोड़ा सा आपको ये समझना है कि 700 मीटर पर सेकंड है और यहाँ पे 14 मिनट है, यहाँ सेकंड यहाँ मिनट, तो आप पहले मिनट को सेकंड बना लीजिएगा। अब इसका सॉल्यूशन आप यहाँ देख सकते हैं।
ये इस समय आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। ये देखिए स्पीड आपका 700 मीटर पर सेकंड है, Time 14 मिनट, तो 1 मिनट है 60 सेकंड, ठीक है ना। तो 1 मिनट जब 60 सेकंड के इक्वल होता है तो 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा 14 सिक्स एट्टी फोर, ठीक है ना, 84 और एक जीरो इंक्लूड हो गया, 840 सेकेंड। अब आप Distance का फॉर्मूला बताइए, Speed into time, speed है 700, Time आया 480, सॉरी 840। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो five eight eight triple zero, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके आप क्वेश्चन नंबर टू को वन बाय वन सॉल्व करिएगा, ठीक है, और सभी आंसर को मैच करिएगा। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number three, calculate time. Calculate time, अब यहाँ पे आपको Time कैलकुलेट करना। इफ क्वेश्चन नंबर थ्री का ए देखिए, Distance six kilometre, speed ten kilometre per hour, ठीक है ना। तो फॉर्मूला हम यहीं पे आपको क्लियर करते हैं, आप भी आप एक्सप्लेन कर सकते हैं फॉर्मूला क्या क्या होगा इसका। तो Time अगर हमें फाइंड आउट करना है, time time is equal to, इसका फॉर्मूला होता है distance upon speed, distance upon speed, याद रखिएगा Distance अपान Speed, ठीक है। अब Distance अपान Speed होता है तो हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसका जो सॉल्यूशन है वो कैसा होगा। देखिए ये आपकी स्क्रीन पर आ गया, Distance six kilometre, speed ten kilometre per hour, time is equal to distance upon speed, ठीक है ना, सिक्स अपान टेन आवर। एक तो फाइनली आंसर आप ये भी लिख सकते हो सिक्स अपान टेन आवर, लेकिन अगर आपको इसे मिनट में कन्वर्ट करना है तो आप जानते हो वन आवर है सिक्सटी मिनट, तो आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दो। देखो यहाँ पे कर दिया ना, तो यहाँ पे चेंज क्या हुआ, चेंज ये हुआ कि आवर चेंज हो गया मिनट में, टेन सिक्स या sixty, six into six thirty six minute, ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया थर्टी सिक्स मिनट, ठीक है। अब इसका बी और सी का सॉल्यूशन हम आप पे छोड़ते हैं, आप खुद से करिएगा, ठीक है ना। हम थ्री के डी के वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए Distance है ट्वेल्व हंड्रेड मीटर, स्पीड है टू मीटर पर सेकेंड। अब यहाँ से हम कैसे Time को फाइंड आउट करते हैं, देखिए ये मी, आपका मी, अगर मीटर और सेकंड दिया है तो भी आप बिल्कुल उसी तरीके से जैसे आपने प्रीवियस क्वेश्चन को सॉल्व किया वैसे यहाँ भी करेंगे, सिर्फ यूनिट चेंज हो जाते हैं, ठीक है ना। चलिए दिखाते हैं आपको। ये देखिए आपकी स्क्रीन पर है क्वेश्चन नंबर थ्री का डी। Distance आपका है ट्वेल्व हंड्रेड मीटर, स्पीड है two metre per second, time है Distance अपान Speed. Distance आपको दिया था वन टू डबल जीरो यानी one thousand two hundred metre, upon speed दिया है two metre per second, divide करेंगे सिक्स हंड्रेड सेकेंड। एक फाइनली आंसर आपका ये हो गया सिक्स हंड्रेड सेकेंड। लेकिन आप इसे भी चेंज कर सकते हो। आप जानते हो कि वन मिनट में सिक्सटी सेकेंड होता है, सिक्सटी से आप डिवाइड करोगे तो आपका आएगा टेन मिनट। आप सिक्स हंड्रेड भी आंसर कर सकते हैं, ये भी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ये भी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। दोनों में कहीं तक भी कर दोगे, अगर फाइव मार्क्स का है तो आपको फाइव मार्क्स इस पे भी, इस वाले आंसर पे भी मिल जाएगा, इस पे भी मिल जाएगा, ठीक है ना। यानी यहाँ तक करेंगे तो भी फाइव मार्क, यहाँ तक करेंगे तो भी फाइव मार्क्स। इस तरीके इस वीडियो में हमने आपको यूनिट 14 का स्पीड, टाइम और Distance फाइंड आउट करने के फार्मूले क्लियर कर दिए, उसके यूनिट्स क्लियर कर दिए हैं। आप क्वेश्चन नंबर 3 तक, यूनिट 14 का क्वेश्चन नंबर 1 2 3 तक फाइनली सॉल्व करके आप इसको मैच कर लीजिएगा और उसको जब कहा जाए होमवर्क में सबमिट करने को तो आप तुरंत उसको सबमिट कर दीजिएगा। Okay, thank you.